Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। और आज की जो होम रेमेडी है वो विंटर स्पेशल है। विंटर में आप इसको एक बार जरूर ट्राई करके देखना, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। रेमेडी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक चम्मच ऑरेंज पील पाउडर लिया है। आप इसको घर में भी रेडी कर सकते हैं और ऐसे रेडीमेड भी ले सकते हैं। नींबू के छिलके या संतरे के छिलकों को आप सुखाकर उनको मिक्सर ग्राइंडर में पीस कर आप ऐसे पाउडर बना सकते हैं, उसको यूज़ कर सकते हैं face pack के लिए। संतरे के छिलके में ऐसे बहुत सारे गुण होते हैं जो हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छे होते हैं। हमारी स्किन से दाग धब्बों को हटाने में, पिगमेंटेशन को हटाने में हेल्प कर सकते हैं। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे रोज़ वाटर। रोज़ वाटर हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। ये हमारी स्किन से दाग धब्बों को हटाता है, हमारी स्किन को हाइड्रेट करता है, हमारी स्किन को ग्लोइंग बनाता है। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे बादाम रोगन। टू से थ्री ड्रॉप ही हमने इसमें ऐड करनी है। बादाम रोगन अगर आपको सूट आता है तो आप इसमें बादाम रोगन ऐड कर सकते हैं, नहीं तो आप इसमें नारियल का तेल भी ऐड कर सकते हैं। बादाम रोगन हमारी स्किन से दाग धब्बों को हटाता है, हमारी स्किन को टाइट बनाता है, ग्लोइंग बनाता है। अगर आपके फेस पर पिगमेंटेशन है उसको हटाने में हेल्प करता है। face pack मुझे थोड़ा सा टाइट लग रहा था तो मैंने रोज़ वाटर और ऐड कर लिया है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, हमारा face pack रेडी हो जाएगा। यहाँ पर face pack रेडी हो गया है और अपने फेस को वॉश करेंगे। उसके बाद face pack को अपने पूरे फेस पर लगा लेंगे। ऑरेंज पील पाउडर में विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है, जो हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। हमारी स्किन के दाग धब्बों को हटाने में हेल्प करता है। अगर आपको लगता है आपका फेस काला हो गया है, रूखा सूखा हो गया है, ग्लो कहीं खो गया है, तो ये face pack आप जरूर ट्राई करके देखना, आपको अपने फेस पर बहुत ज़्यादा फ़र्क दिखेंगे। आप इस face pack को डेली भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास टाइम नहीं है इतना डेली डेली face pack लगाने का, तो आप इसको वीक में दो बार ज़रूर लगाएं। face pack को लगाकर हम सूखने के लिए छोड़ देंगे। और यहाँ पर मेरा face pack सूख गया है, मैंने गीला टॉवल ले लिया है और मैं अपने face pack को रिमूव करूँगी। और यहाँ पर आप पाँच मिनट की मसाज भी कर सकते हैं, नहीं तो अपने face pack को ऐसे भी रिमूव कर सकते हैं। और मैं आपके सामने ही face pack को रिमूव कर रही हूँ और आप रिज़ल्ट देख सकते हैं। मेरा फेस बहुत ज़्यादा डल हो गया था और ये face pack मैंने वन वीक तक डेली अप्लाई किया, मेरे फेस पर बहुत ज़्यादा अच्छा ग्लो आ गया है। और आप इस face pack को बनाकर जरूर ट्राई करना, इसके रिजल्ट मेरे साथ जरूर शेयर करना। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching.